आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं शुक्रवार 2 सितंबर 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। सटीक क्यों? क्योंकि Dharma Shiksha चैनल से कभी भी कोई भी ऐप या कंप्यूटर से देखकर आपको पंचांग नहीं बताया जाता है। हम लोग विभिन्न विश्वविद्यालय से छपने वाले पंचांग अपने पास रखते हैं और उसके आधार पर ही आपको बताया जाता है, जो कि पूर्णतया सत्य होता है। क्योंकि कोई भी सॉफ्टवेयर गलत हो सकता है, लेकिन जहाँ पे मैन्युअली चीज़ों को बनाया जाता है, एक एक पंचांग को बनाने में कम से कम 30, 35, 40 पंडित एक साथ लगते हैं, तब जाके पंचांग का निर्माण होता है। तो ऐसे में उन सारे पंडितों को झुठला नहीं सकते आप एक सॉफ्टवेयर की मदद से। तो कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर से अभी भी आपका जो लोकल पंचांग है वो सही है, जो कि संस्कृत विश्वविद्यालय से छपता है। तो हम उसी के आधार पर सटीक जानकारी आपको देते हैं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए, पंचांग का वीडियो जरूर देखें, संपूर्ण देखें, सटीक जानें। पंचांग जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा जो पंचांग होता है वो सूर्योदय, चंद्रोदय और चंद्रास्त पर आधारित होता है। और पंचांग संस्कृत का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच अंगों से निर्मित। पंचांग के पांच अंग होते हैं: तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है सही मुहूर्त, सही समय और सही नक्षत्र की। इसी कारण पंचांग का जानना जरूरी है और अच्छे मुहूर्त में ही अच्छे कार्य को करना जरूरी है। आज का पंचांग हम सभी जानें, इससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना जरूर दे दें उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है, उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माँ पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं, यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के दिन की मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूं। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए आते हैं शुक्रवार 2 सितंबर 2022 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। आज है विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस, कली संवत पाँच हजार एक सौ चौबीस, माह भाद्रपद माह, पक्ष शुक्ल पक्ष, ऋतु वर्षा ऋतु, आयन रहने वाला है दक्षिणायन। तिथि षष्ठी तिथि रहेगी आज दिन के ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट तक, तदुपरांत सप्तमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज विशाखा रहने वाला रात्रि के दस बजकर छब्बीस मिनट तक, तदुपरांत अनुराधा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण तैतिल रहने वाला दिन के ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट तक, तदुपरांत गर करण आरंभ हो जाएगा जो कि रात्रि के दस बजकर बत्तीस मिनट तक रहने वाला है।
तदुपरांत वणिजकरण आरंभ होगा। योग आज का ऐन्द्र रहने वाला है शाम के सात बजकर एक मिनट तक। तदुपरांत वैद्युति योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा नहीं करनी चाहिए आपको आज, यहाँ पे नुकसान हो सकता है। और शुभ खाद्य आज का मीठी दही रहने वाला है। मीठी दही खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे तो उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि तुला रहने वाली है। तुला राशि में चंद्रमा आज शाम के चार बजकर सैंतीस मिनट तक रहेंगे। तदुपरांत चंद्रमा का वृश्चिक राशि में प्रवेश हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज है लोकार्क षष्ठी व्रत, साथ ही सूर्य षष्ठी व्रत भी आज है। सूर्य राशि की बात करें, सूर्य सिंह राशि में और सौर माह के हिसाब से अभी भी भाद्रपद माह चल रहा है। सूर्योदय और चंद्रोदय की बात करें तो सूर्योदय होगा सुबह के पांच बजकर उनसठ मिनट पर, सूर्यास्त शाम के छह बजकर बयालीस मिनट पर होगा, चंद्रोदय दिन के ग्यारह बजकर तीस मिनट पर होगा और चंद्रास्त रात्रि के दस बजकर बाईस मिनट पर होगा। तो ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नजर डालें आज के ShubhChoghadiya की स्थिति पर। आज का शुभ समय रहने वाले दिन के बारह बजकर बीस मिनट से लेकर दिन के एक बजकर छप्पन मिनट तक। चर समय सुबह के पांच बजकर उनसठ मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर चौंतीस मिनट तक रहने वाला है। लाभ समय आज का बस चर समय के बाद ही सुबह के सात बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर दस मिनट तक रहने वाला है। और अमृत समय आज का सुबह के नौ बजकर दस मिनट से लेकर दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए भी एक नजर डालें आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर। राहु काल आज का दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर बीस मिनट तक रहने वाला है। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, इसमें आपको असफलता लग सकती है। गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है, यह रहने वाला सुबह के सात बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर दस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दिन के ग्यारह बजकर पचपन मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर छियालीस मिनट तक रहने वाला है। विजय मुहूर्त की बात करें तो विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर तीन बजकर अट्ठारह मिनट तक रहने वाला है। और आज का गोधूली मुहूर्त शाम के छह बजकर तीस मिनट से लेकर शाम के छह बजकर चौवन मिनट तक रहने वाला है। प्रदोष काल की बात करें तो शाम के छह बजकर बयालीस मिनट से आरंभ होगा प्रदोष काल और रात्रि के आठ बजकर सत्तावन मिनट तक चलेगा। ब्रह्म मुहूर्त आज सुबह के चार बजकर उनतीस मिनट से लेकर सुबह के पाँच बजकर उनसठ मिनट तक, यानी कि सूर्योदय होने तक रहेगा। सूर्योदय होते ही ब्रह्म मुहूर्त समाप्त हो जाता है। तो मित्रों, ये तो थी आज का संपूर्ण सटीक और विस्तृत पंचांग। इसी तरह के अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।